क्या आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं? तो movie के स्टार्ट होते ही हम movie के मेन कैरेक्टर एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम Sophie होता है। आज से कुछ सालों पहले Sophie एक स्केटर थी, यानी कि वो स्केटिंग किया करती थी और वो इतनी अच्छी स्केटर थी कि वो दुनिया की बेहतरीन स्केटर्स में से एक थी। लेकिन फिर इसके बाद उसके साथ एक हादसा हो गया जिसकी वजह से उसकी आंखों की रोशनी चली गई, यानी कि वो ब्लाइंड बन गई और अब उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, जिसकी वजह से अब उस बेचारे की पूरी जिंदगी बदल गई। लेकिन खैर अब पैसा कमाने के लिए, जिंदगी गुजारने के लिए वो एक हाउस सीटर बन चुकी है, यानी कि लोग उसे कुछ दिनों के लिए हायर कर लेते हैं ताकि वो उनके घर का ख्याल रख सके, देखभाल कर सके। और आज भी Sophie को एक लेडी ने अपने घर के लिए हायर किया है, इसीलिए अब Sophie उसके घर जाने की तैयारी कर रही है। अपना सारा सामान पैक कर लेने के बाद Sophie चुपके से अपने घर से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन तभी उसे उसकी मदर देख लेती है, इसीलिए वो Sophie से पूछती है कि तुम कहाँ पर जा रही हो और वो भी सामान लेकर। जिस पर Sophie कहती है कि मामा असल में मैं अपने काम पर जा रही हूँ। इसके बाद Sophie की मॉम उसे ये भी पूछती है कि तुम्हारे अकाउंट में फोर्टी टू हंड्रेड डॉलर्स किसने भेजे हैं, जिस पर Sophie अपनी मॉम को बताती है कि असल में मैंने अपना एक फैन पेज बनाया हुआ है जहाँ पर लोग मेरे काम से इम्प्रेस होकर मुझे एक्स्ट्रा मनी दे देते हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं था और Sophie झूठ बोल रही थी। असल में Sophie जिसके घर पर भी जाती थी वो वहाँ से वाइन की दो तीन बॉटल्स को चुरा कर ऑनलाइन बेच देती है। खैर कुछ टाइम के बाद वो एक गाड़ी के जरिए उस लेडी के घर तक पहुँच जाती है, जहाँ वो लेडी उसे बताती है कि कल ही मेरी डिवोर्स हुई है, जिसकी वजह से कुछ दिनों के लिए मैं वेकेशंस पर जा रही हूँ ताकि मेरा जहन बहल सके और मैं थोड़ा रिलैक्स हो जाऊँ। यहाँ पर वो लेडी Sophie को अपनी बिल्ली का ख्याल रखने के लिए भी कहती है और कुछ देर के बाद ही वो वहाँ से चली जाती है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि इस लेडी का घर काफी बड़ा है जिसमें बहुत सारे सिक्योरिटी सिस्टम्स भी लगे हुए थे। इसके बाद Sophie अपने दोस्त को वीडियो कॉल करती है, जहाँ वो Sophie को पूरे घर के बारे में समझाता है, यानी कि वो उसे रूम्स के बारे में, डोर्स के बारे में और स्टेयर्स के बारे में बताता है। खैर अब इसी तरह उसकी बातों को फॉलो करते हुए Sophie एक वाइन सेलर के पास पहुंचती है, जहाँ पर अलग अलग तरह की बहुत सारी वाइन्स रखी गई थी और तब यहाँ पर Sophie वाइन की एक बोतल चुराने लगती है जिसकी कीमत तकरीबन फोर्टी फाइव हंड्रेड डॉलर्स थी। लेकिन जो Sophie का दोस्त होता है वो उसे ऐसा करने से मना करता है, तो इस वजह से Sophie को गुस्सा आ जाता है और वो उसे नाराज हो जाती है, जिसकी वजह से वो कॉल कट कर देती है। कुछ टाइम के बाद Sophie अपने मोबाइल में एक वॉइस मैसेज को सुनती है जो कि असल में उसकी मॉम का था, जिसमें वो Sophie को एक ऐप को इंस्टॉल करने के लिए कह रही होती है। उस ऐप का नाम होता है see for me, जो सिर्फ और सिर्फ ब्लाइंड लोगों के लिए ही बनाई गई थी, ताकि ब्लाइंड लोगों को, यानी कि ऐसे लोगों को जो देख नहीं सकते, उन्हें लाइव कॉल के जरिए गाइड किया जा सके। खैर अब Sophie उस मैसेज को इग्नोर करके स्मोकिंग करने के लिए घर से बाहर चली जाती है, लेकिन गलती से घर का डोर पीछे से लॉक्ड हो जाता है। हालांकि Sophie उसको खोलने की कोशिश भी करती है लेकिन वो उसे नहीं खुलता, जिसकी वजह से Sophie काफी घबरा जाती है। इसीलिए अब वो अपने दोस्त को कॉल करने की कोशिश करती है, लेकिन फिर वो उसे कॉल नहीं करती और रुक जाती है, क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले ही तो उसका अपने दोस्त के साथ झगड़ा हो गया। इसके बाद Sophie को अपनी मॉम की बताई हुई वो ऐप याद आती है, यानी कि see for me. इसीलिए Sophie उस ऐप को इंस्टॉल कर लेती है। ये सब कुछ Sophie अपने मोबाइल में वॉइस कमांड के जरिए ही कर रही थी। खैर ऐप को इंस्टॉल करने के बाद अब वो सर्वर से कनेक्ट हो जाती है, जहाँ पर कॉल एक लड़की को लग जाती है। Sophie यहाँ पर उसे अपनी प्रॉब्लम बताती है और दरवाजा खोलने में उसकी मदद करने के लिए कहती है, लेकिन वो लड़की उसकी मदद तो नहीं करती, बल्कि वो अजीब सा बिहेव कर रही होती है, जिसकी वजह से Sophie कॉल बंद कर देती है। इसके बाद Sophie दोबारा से कॉल मिलाती है और अब की बार कॉल लगती है एक लड़की को जिसका नाम कैली होता है। तब यहाँ पर कैली वीडियो कॉल के जरिए Sophie की मदद करती है और वो उसे घर के बैक डोर से घर के अंदर जाने के लिए कहती है, लेकिन बर्फ जमने की वजह से वो डोर जाम हो जाता है। तब यहाँ पर कैली Sophie को डोर खोलने का तरीका बताती है, जिसे फॉलो करते हुए Sophie आखिरकार उस डोर को खोलने में कामयाब हो ही जाती है। लेकिन तभी घर का अलार्म बज जाता है, जहाँ Sophie कैली की मदद से बड़ी मुश्किल से उस अलार्म को बंद करती है। अब क्योंकि कैली ने Sophie की हेल्प की थी, इसीलिए Sophie उसे फर्स्ट प्रायोरिटी पर सेट कर देती है, ताकि Sophie को जब भी मदद की जरूरत हो तो कॉल सीधा कैली को ही जाए। अब रात को सोने से पहले हम देखते हैं कि Sophie अपने लैपटॉप में स्केटर्स के बारे में डॉक्यूमेंट्री सुन रही होती है, क्योंकि उसे अभी भी बहुत शौक था स्केटिंग करने का। खैर कुछ ही देर के बाद उसे नींद आने लगती है और वो सो जाती है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर जाता है इस घर के बाहर, जहाँ पर हम देखते हैं कि वहाँ एक गाड़ी आके रुकती है, जिनमें से तीन लोग बाहर आते हैं, जो कि असल में तीनों चोर थे, जो इस घर में मौजूद सीक्रेट सेफ में रखे दस मिलियन डॉलर चुराने के लिए आए थे। आते ही वो लोग घर को डिसअलार्म कर देते हैं, जहाँ डोर खुलने के बाद वो घर के अंदर आ जाते हैं। फिर जब वो लोग सेफ को खोलने की कोशिश कर रही होती है तो तभी Sophie को उनकी आवाजें सुनाई देने लगती है, जिसकी वजह से उसकी आंख खुल जाती है। जब Sophie जल्दी से उठती है और चेक करने के लिए जाती है, तब उसे लगने लगता है कि शायद ये आवाज उस बिल्ली की होगी जो कि खेल रही होगी, इसीलिए वो उसके गले में बंधी पट्टे का अलार्म बजा देती है। तब अलार्म बजते ही एक चोर फौरन ही समझ जाता है कि जरूर घर में कोई ना कोई मौजूद है। इसी वजह से टॉर्च लाइट की हेल्प से वो घर के हॉल में चेक करने के लिए जाता है कि आखिर वहाँ पर कौन है, जहाँ वो उस बिल्ली को यहाँ पर बैठा हुआ देखता है। इसके बाद वो वापस अपने चोर साथी के पास आकर उसे कहता है कि मुझे पूरा यकीन है कि इस घर में जरूर कोई ना कोई तो है, तो इसीलिए मैं चेक करके आता हूँ, तब तक तुम सेफ को खोलने की कोशिश करो। इसके बाद जैसे वो चोर चेक करने के लिए जा रहा होता है तो तभी Sophie का हाथ एक बोतल पर लग जाता है जो कि नीचे गिरकर टूट जाती है और साथ साथ Sophie का मोबाइल भी नीचे गिर जाता है। आवाज को फॉलो करते हुए वो चोर उसी तरफ बढ़ता है, लेकिन Sophie जल्दी से अपना मोबाइल उठाकर दूसरे रूम में चली जाती है और अब वो हेल्प के लिए फौरन ही पुलिस को कॉल कर देती है, जहां ऑपरेटर उसे कहती है कुछ देर तक पुलिस वहां पर पहुंच जाएगी, यानी कि आपके घर पहुंच जाएगी। इसके बाद Sophie कॉल करती है केली को और वो उसे सब कुछ बताती है, जिस पर केली कहती है कि ठीक है, लेकिन अब तुम आहिस्ता आहिस्ता करके आगे बढ़ो। तब उसकी बात मानकर Sophie वीडियो कैमरा ऑन करके उसके कहे के मुताबिक आगे बढ़ती है, जहाँ पर केली Sophie को बताती है कि तुम्हारे बिल्कुल सामने एक आदमी है जो कि असल में एक सेफ को खोलने की कोशिश कर रहा है। खैर अब कुछ देर के बाद वो दूसरा चोर भी वहाँ पर वापस आ जाता है, जहाँ वो कॉल करके अपने बॉस को बताता है कि मुझे पूरा यकीन है कि घर में जरूर कोई ना कोई तो है। इसी वजह से एक बार फिर वो घर को चेक करने के लिए जाता है, जहाँ Sophie छुपते छुपते वहाँ से भागने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन तभी अचानक से उसके सामने वो चोर आ जाता है जो Sophie को पकड़ लेता है, जहाँ बाद में वो Sophie का मोबाइल लेकर केली की कॉल को डिस्कनेक्ट कर देता है। फिर जैसे वो लोग Sophie को मारने वाले होते हैं तो Sophie उनसे कहती है कि देखिए प्लीज मुझे मारने से पहले मेरी बात गौर से सुन ले, मैं आप लोगों के बारे में किसी को भी कुछ नहीं बताऊंगी और मैंने तो आप लोगों के चेहरे भी नहीं देखे कि आप लोग कौन हो, क्योंकि मैं देख नहीं सकती, मैं ब्लाइंड हूँ। फिर जब वो चोर Sophie के मोबाइल में उसकी कॉल हिस्ट्री देखता है तो पुलिस का नंबर देखकर वो Sophie से पूछता है कि तुमने तो पुलिस को कॉल कर दी है और 20 मिनट में पुलिस यहाँ पर आ जाएगी, तो तुम पुलिस को क्या कहोगी? तब ये सुनकर Sophie उनसे कहती है कि मैं पुलिस को कह दूंगी कि जो अलार्म बजा था जिसकी वजह से मैं डर गई थी वो अलार्म असल में गलत बज गया था, क्योंकि उस अलार्म में कोई ग्लिच थी और इस घर में तो मेरे अलावा और कोई है ही नहीं। इसके बाद Sophie उन लोगों से कहती है कि प्लीज आप लोग मुझे भी इस प्लान में शामिल कर लो ना अपने साथ, मैं आपसे ज्यादा कुछ नहीं मांगती, बस आप मुझे मेरा हिस्सा दे देना। इसके बाद वो चोर अपने बॉस को कॉल करके इस बारे में सब कुछ बताता है, जहाँ पर वो चोर Sophie को इस प्लान में शामिल करने के लिए मान जाता है। इसके बाद Sophie पुलिस को कॉल करती है और पुलिस को यहाँ पर आने के लिए मना करती है, लेकिन ऑपरेटर उसे बताती है कि हमारी फीमेल ऑफिसर वहाँ पर आकर ये कंफर्म करेंगी कि तुम सच बोल रही हो या फिर झूठ कह रही हो, यानी कि तुम सच में अकेली हो या फिर वहाँ पर कोई और भी है। खैर अब कुछ ही देर के बाद वो फीमेल ऑफिसर वहाँ पर पहुँच जाती है, जहाँ Sophie उसे ये यकीन दिलाने की कोशिश करती है कि मेरे अलावा यहाँ पर और कोई भी नहीं है, लेकिन वो ऑफिसर Sophie से कहती है कि मैं तुम्हारी जुबान पर यकीन नहीं कर सकती, कंफर्म करने के लिए मुझे घर के अंदर तलाशी लेने दो। तो वो ऑफिसर घर के अंदर आकर टॉर्च लाइट से हर तरफ चेक करने लगती है, लेकिन तब तक वो तीनों चोर छुप चुके होते हैं। इसके बाद वो फीमेल ऑफिसर बार बार Sophie से पूछने लगती है कि देखो मेरी बात सुनो, घबराओ नहीं, अगर तुम्हें कोई परेशानी है तो मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। इस पर Sophie कहती है कि नहीं तो ऐसी कोई भी बात नहीं है, मुझे कोई खतरा नहीं है, मुझे आपकी कोई भी मदद नहीं चाहिए, इसीलिए आप यहाँ से चले जाएं। तो इसके बाद वो ऑफिसर वहाँ से जाने लगती है, लेकिन तभी अचानक से उस चोर का फोन बजने लगता है जो कि वहाँ पर सामने ही पास में पड़ा हुआ था, जिस पर कॉल असल में उसका बॉस कर रहा था। इसके बाद ऑफिसर फोन उठाकर Sophie को देती है, जहाँ पर Sophie कॉल अटेंड करती है। यहाँ वो बॉस हालात के बारे में Sophie से पूछता है, लेकिन Sophie उसकी बात का जवाब नहीं देती और झूठी मूठी बातें करके वो फोन बंद कर देती है। तो ये देखकर ऑफिसर दोबारा से यहाँ से जाने लगती है, लेकिन तभी पुलिस की कॉल उस ऑफिसर के पास आती है, जिसमें बताया जाता है कि हमारे पास कैली नाम की एक लड़की की कॉल आई थी और उस लड़की ने भी हमें सेम लोकेशन इस घर की बताई है और उसने कहा है कि इस घर में कुछ लोग घुस आए हैं। जब ये सुनकर ऑफिसर फिर से घर के अंदर आ जाती है चेक करने के लिए, जहाँ वो चोर अचानक से उसके सामने आकर सरेंडर कर देता है और कहता है कि यहाँ पर मैं घुसा हूँ, यहाँ पर बस मैं ही हूँ, इसीलिए मैं खुद को आपके हवाले करता हूँ और आप मुझे अपने साथ ले जा सकती हो। लेकिन उस ऑफिसर को उसकी बातों पर यकीन नहीं आता, इसीलिए वो फौरन ही पुलिस स्टेशन कॉल करके बैकअप भेजने के लिए कहती है। और तब इतनी ही देर में दूसरा चोर भी यहाँ पर पहुँच जाता है, जो वहाँ पर आती ऑफिसर को धक्का दे देता है, लेकिन ऑफिसर उस चोर पे गोली चला देती है और वो गोली उसे छूकर गुजर जाती है। इसके बाद वो चोर ऑफिसर के गले में एक तार डालकर जोर से उसका गला दबा देता है, जिसकी वजह से उस ऑफिसर की वहीं पर ही मौत हो जाती है। अब इसी दौरान Sophie ऑफिसर की गन को उठाकर फौरन ही वहाँ से बाहर भाग जाती है, जहाँ वो इसके बाद दोबारा से see for me ऐप के जरिए कैली को कॉल करती है, जहाँ पर कैली उसकी मदद करती है और उसे रास्ता समझाती है। जहाँ आगे जाकर Sophie एक रूम में छुपकर बैठ जाती है, लेकिन कुछ देर में एक चोर उसे ढूंढते हुए यहाँ पर पहुँच जाता है और वो फौरन ही Sophie को सरेंडर करने के लिए कहता है, लेकिन कैली Sophie को मोबाइल के कैमरे का एंगल सेट करवा कर उस चोर पर गोली चलाने का बोलती है, जहाँ पर Sophie ऐसा ही करती है और वो उस चोर को शूट करके मार डालती है। इसके बाद Sophie दोबारा से घर के अंदर चली जाती है, जहाँ पर अचानक से दूसरा चोर उसके सामने आ जाता है। तब यहाँ पर कैली दोबारा से Sophie को कैमरे का एंगल ठीक करने के लिए कहती है, लेकिन तभी नेटवर्क डाउन होने की वजह से थोड़ी देर के लिए कॉल डिस्कनेक्ट हो जाती है, जहाँ पर Sophie अंदाजे से ही उस चोर पर गोलियां चलाने लगती है, लेकिन उनमें से एक भी गोली उस चोर को नहीं लगती, इसीलिए वो बचते हुए Sophie की तरफ ही बढ़ने लगता है। लेकिन तभी कनेक्शन दोबारा से वापस आ जाता है, जहाँ पर कैली दोबारा से Sophie को गोलियां चलाने के लिए बोलती है। जब Sophie ऐसे करती है और वो दोबारा से गोलियां चलाने लगती है, लेकिन इस बार गोलियां सीधा जाकर उसके सीने में लगती है, जिसकी वजह से ये दूसरा चोर भी यहीं पर ही मारा जाता है। उधर वो तीसरा चोर लॉकर को खोल लेता है, लेकिन तब इतनी ही देर में वहाँ पर Sophie भी पहुँच जाती है। उसके हाथ में गन देकर वो चोर कहता है कि देखो रुको, ना तुम मुझे जानती हो और ना मैं तुम्हें जानता हूँ, तो इस लिहाज से हमारी कोई भी दुश्मनी नहीं है। मैं तो बस अपने हिस्से के पैसे उठाऊंगा और यहाँ से चला जाऊंगा। इसके बाद वो चोर अपने पैसे उठाकर वहाँ से जाने लगता है, लेकिन Sophie दोबारा से उस पर गन पॉइंट कर देती है। तब यहाँ पर कैली Sophie से कहती है कि जल्दी करो, उस पर गोली चलाओ, वो बिल्कुल निशाने पर है। लेकिन तभी Sophie का मोबाइल बैटरी लो होने की वजह से बंद हो जाता है, जिसकी वजह से केली की कॉल डिस्कनेक्ट हो जाती है। लेकिन तभी वो चोर अपने दोस्त की गन को लेकर Sophie को शूट करने की कोशिश करने लगता है, लेकिन उससे पहले Sophie ही अंदाजे से उसे शूट करके उसे जान से मार डालती है। खैर कुछ ही देर के बाद चोरों का लीडर यहाँ पर पहुँच जाता है, जहाँ पर आकर वो देखता है कि उसके तीनों साथी तो मर चुके हैं। अब क्योंकि वो Sophie के बारे में जानता था, इसी वजह से वो उसे ढूंढने लगता है, लेकिन तब तक Sophie छुप चुकी होती है। इसके बाद Sophie उसका ध्यान भटकाने के लिए घर की सारी लाइट्स को ऑफ कर देती है। ऐसा करते ही Sophie वहाँ से भागने लगती है, जहाँ वो लीडर अंधेरे में ही उस पर गोलियां चलाने लगता है, जहाँ उनमें से एक गोली Sophie को लग भी जाती है। इसके बाद Sophie के हाथ एक चोर का मोबाइल लग जाता है, इसीलिए वो उस लीडर का नंबर रीडायल करती है, जिसकी वजह से उस लीडर का फोन बजने लगता है उसके पास ही, जिसकी लाइट देखकर Sophie अंदाजे से ही उस पर गोलियां चलाने लगती है, लेकिन उसे गोली नहीं लगती, वो बच जाता है। जिसके बाद वो Sophie को पकड़ लेता है और उसका गला दबाने लगता है, लेकिन तभी यहाँ पर Sophie के हाथ में वाइन की एक बोतल लग जाती है, इसीलिए वो उस बोतल को उस लीडर के सर में दे मारती है। फिर वो उसी बोतल से उस लीडर के सर पर मार मार कर उसके सर को कुचल देती है, जिसकी वजह से उसकी भी यहीं पर ही मौत हो जाती है। इसके बाद हम पुलिस की गाड़ी का अलार्म सुनते हैं, यानी कि पुलिस उसे रेस्क्यू करने के लिए आ गई है और अब उसे किसी भी किस्म का कोई भी खतरा नहीं है। इसके बाद हमें कुछ दिनों बाद की कहानी दिखाई जाती है, जिसमें Sophie की मदर Sophie को हॉस्पिटल से बाहर ला रही होती है। इसी तरह एक हफ्ते बाद हम Sophie को स्केटिंग करते हुए देखते हैं, यानी कि Sophie की टांग जो पहले जख्मी थी अब वो बिल्कुल ठीक हो चुकी है। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ पॉइंट्स क्लियर कर देती हूँ। मैं आपको बताती हूँ कि असल में उन चोरों का लीडर कौन था और उसे उन पैसों के बारे में कैसे पता था। असल में चोरों का वो बॉस उस लेडी का हस्बैंड था जिसका ये घर था, इन्हें जिससे उस लेडी ने डिवोर्स ले ली थी, इसीलिए उसका हस्बैंड उन पैसों पर खुद ही कब्जा करना चाहता था। और Sophie ब्लाइंड होने के बावजूद भी स्केटिंग इसी वजह से कर पा रही थी क्योंकि उसने स्केटिंग की काफी अच्छी ट्रेनिंग ली थी, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वो बेहतरीन स्केटर्स में से एक थी, इसी वजह से तो ये सब कुछ उसके लिए आसान था। इसी के साथ ही ये movie यहीं पर एंड हो जाती है। Thank you for watching.